राज्यसभा सांसद मिथिलेश कुमार आज शाहजहांपुर पहुँचे। यहाँ उन्होंने कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर बड़ा बयान दिया। सांसद ने कहा कि कांग्रेस पार्टी घोटालेबाज पार्टी है। पार्टी में बचे हुए चंद नेता अपनी साख बचाने के लिए भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हुए हैं। उन्होंने कहा कि देश की जनता आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही पसंद करती है। राज्यसभा सांसद शाहजहांपुर पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने सबसे पहले जन सुनवाई कर समस्याओं को सुना। इस दौरान उन्होंने कहा कि जल्द ही शाहजहांपुर में कार्डियक सेंटर खुलेगा, जिसको लेकर प्रस्ताव पास हो गया है। दिल की बीमारियों से जुड़े मरीजों को अब दिल्ली और लखनऊ नहीं जाना पड़ेगा, ये सांसद ने कहा। इसके अलावा फर्रुखाबाद मैलानी रेलवे लाइन को लेकर उन्होंने कहा कि रेल मंत्री जल्द ही फर्रुखाबाद मैलानी रेलवे ट्रैक को हरी झंडी दिखाएँगे। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पर उन्होंने करारा जवाब दिया। सांसद ने कहा कि कांग्रेस पार्टी एक घोटालेबाज पार्टी है। 2014 से पहले कांग्रेस में एक के बाद एक नए घोटाले रोजाना सामने आते थे। कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी को पीएम बनाने का सपना देख रही है। 2024 में राहुल गांधी उड़ जाएँगे। उन्होंने कहा कि आज देश की जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ही पसंद करती है।
मैं दिल्ली में माननीय रेल मंत्री जी से मिला, उनको पत्र दिया तो उन्होंने हमको आश्वासन दिया है कि इसको हम बनवाएँगे और उस पर कार्रवाई भी शुरू हो गई है। अभी फिर डीआरएम साहब आए थे यहीं शाहजहाँपुर, उन्होंने भी जाकर के सब देखा, बात किया है। अब उनके मैं जवाब का इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने सर्वप्रथम सीएमओ और मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल और मेडिकल कॉलेज के अधीक्षक सबके साथ बैठ कर के मीटिंग किया। मीटिंग में पाया कि जो यहाँ पर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का हॉस्पिटल है, वो कार्डिक सेंटर के लिए वो लोग प्रस्तावित कर चुके हैं, लेकिन ऊपर कोई पैरवी करने वाला नहीं था। उन्होंने हमको पूरी फाइल बाकायदा हमारे नाम से दिया। मैंने अभी माननीय मंत्री जी मांडविया जी से दिल्ली में आठ तारीख को मुलाकात किया तो उन्होंने पूरी फाइल पढ़ी, पढ़ कर के हमको कहा है कि हम आपके इस कार्डियो सेंटर को स्वीकृति देते हैं और इसमें जो भी पैसा लगेगा हम उसको लगाएँगे। क्योंकि अभी जब हमारा सदन चल रहा था तो माननीय मंत्री जी के द्वारा सदन में एक घोषणा की गई थी कि कोई भी जनपद जहाँ पर जिला अस्पताल नहीं होगा, जहाँ सीसीयू सेंटर नहीं होंगे, जहाँ कार्डियो के नहीं होंगे, हम वहाँ पर सुविधाएँ देंगे, हॉस्पिटल बनाएँगे। इसी योजना को मैंने अपने दिमाग में रखा। शाहजहाँपुर के अधिकारियों से पहले मीटिंग किया, सब मजबूती साथ पूरी फाइल लेकर के, यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश के महानिदेशक का भी उसमें पत्र में है, जिक्र है कि हम देने को तैयार हैं। कांग्रेस पार्टी के बारे में सभी लोग जानते हैं। मैं जब एमपी था तो 2012 के बाद रोज़ एक नई भ्रष्टाचार की बात वहाँ पर उठती थी। उस समय भारतीय जनता पार्टी की नेता विरोधी दल श्रीमती सुषमा स्वराज थी, आज वो इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने चाहे कोल घोटाला हो, चाहे टू जी स्पेक्ट्रम हो, इस तरीके से उन्होंने कांग्रेस को नंगा किया। आज कांग्रेस देश से बाहर है, हर घोटाले में फंसते जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी घोटालेबाज पार्टी है, वो अपनी साख बचाने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि उनके साथ जो लोग जुड़े थे उनके कर्मों को देख करके आज अच्छे अच्छे लोग उनसे अलग होकर के भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। पूरे देश के लोग हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पसंद करते हैं, जनता उन्हें पसंद करती है। उनके सामने राहुल गांधी कहीं नहीं उड़े रुकेंगे और वो उड़ जाएंगे।